साथ अरुन यादव जी इस वक्त फोन लाइन पर जुड़ गए हैं पूर्व कॉंग्रेस के प्रदेश अध्यक्षा कॉंग्रेस के नेता रहे हैं अरुन जी बेहत दुखत जानकारी है मिल रही है बड़े नेता बीजेपी के सांसद है चुके नंद कुमार सिंग जोहान अब सिर्फ स्मृतियों में शेश है कैसे श्रदान जली देंगा हमारे सबके वरेश्ट और मेरे तो महार दर्शिक रहे हो और उनके साथ उनके साथ चुनाव लड़ने का उनके साथ काम करने का उसर मुझे अपने चेत्व में मिला बहुती सौंब और पित्र कुश के रूप में कि अन्होंने मुझे सदेव आशिरवाद दिया और उनकी शती में तो ही वरें हमारे लाके में एक बड़े शती है एक बड़ा राजिय चियरे रूंका रहा और एक बहुती सौंब तरीके से उनके स्देव राजित को किया दलगत राजिती से ओपर उटकर राजिती किये और जब भी उनसे मेरी मुलगात होती थी मैंने उनके हमेशा चलंचो और सदे उन्में मुझे आशिर्वात है मुझे हमेशा एक मातश्रिक के रूम में मैंने उनको दिखाए जी अरुण जी चुकि आप भी उसी शेत्र उसी निमार इलाके से आते हैं जहां से सांसद थे हो राजनेताओं के बीच एक जो कई दफ़ा हम देखते हैं मित्रता होती है सौहार्द होती है यह देखने को मिलती है मैं चोटा सा किस्ता और चाहूंगा कि कोई आपका किस्ता आपको जिक्र करें जब आपकी मुलाकात हुई हो कोई आपका अनुहाव नंदकुमार सिंग को लेकर मुझे ऐसा यान आता है कि कि किसी टीवी शो मेरे हम लोग थे और हम तुम जब सौब जब टीवी शो पर होते हैं तो हुझे तो थोड़ी होट टॉप भी होती ही मुझे यान होता है तो जब शो कटा हुआ तब उन्होंने मुझे एक लगाया और बहुत अच्छा तो यह इससे लगता है कि वो तर्गज राजीती से उपर थे और सदेव ही जब भी उनसे पहरी मुलाखाग होती थी एक चोटे वाही के नात मुझे सदेव अशिद्वान देते थे थे उनकी कवी तो लिश्ची तोर पर हम सब को खल लेवादी शुक्रिया यादव जी हमार साथ कॉंग्रेस के नेता फोन लाइन पर जोड़े और दीखे वो भी उसी इलाके से उसी शेत्र से आते हैं निमार से जहां से नंदकुमार सिंग चोहान सांसत थे लेकिन ये बहुत दुखद खबर हम दुखद वक्त कहेंगे एक बड़ी श्रती है पार्टी के लिए बीज 1877 में शापूर नगर पंचायत अध्यक्ष के तौर पर अपने राजनीतेक जीवन की नंदकुमार सिंग चोहान ने शुरुवात की थी और उसके बाद 1989 में नगर पंचायत अध्यक्ष चुने गए 1983 में निमार से भाजपा के एक मात्र विधायक बने थे नंदकुमार चोहान और फिर लगातार कभी उन्होंने पीछे मुड़कर नहीं